हेलो फ्रेंड्स स्वाधत है आप सभी का हमारे और आपके इस प्यारे से यूटूब चैनल उम्मेदों का प्रभात में जी हाँ आज जो हमारा टॉपिक है वो है त्रिकोड मिती त्रिकोड मिती एक ऐसा टॉपिक है जो की चाहे हम हाई स्कूल लेवल पे हो चाहे इंटर किसे कहते हैं और यह मेरा आपसे कॉस्चन भी है वाट इस ट्रिकोड मेट्रिकल फंक्षन सभी साइन तीटा कॉस्टिटा तो पड़ते हैं लेकिन वह यह नहीं अगर आप किसी से भी पूछ लेंगे कि त्रिकोड मिती एनुपात क्या होता है तो वह इधर अधर बस देखन लगेंगे बहुत ही कम लोग होंगे जो बता पाएंगे कि त्रिकोड मिती अनुपात किसे कहते हैं तो आज हम लोग जानेंगे कि त्रिकोड मिती अनुपात किसे कहते हैं और एक त्रिकोड मिती अनुपात पता होने पर हम कैसे अन्य त्रिकोड मिती अनुपातों को भी ज्या यहां उसमें त्रिभुज और उसकी भुजाओं शे सम्बन्धित अध्यन किया जाता है तुरी कोड्मिती में त्रिकोड मिती में सबसे महत्यपूण क्या है तो त्रिकोड मीति में सब्सें महत्वपून है सम कोड त्रिभुज जहां से इसका जनम हुआ जहां से त्रिकोड मीति का जनम हुआ त्रिकोड मिती अनुपात तो देखें यहीं हम लोग का कोशन था त्रिकोड मिती अनुपात किसे करते हैं साइन्थिचा वो सम्ही पढ़ते हैं लेकिन यह बहुत कमी लोग बता पाते हैं तो देखें क्या है किसी संपोड त्रिभुच की किनी दो भुजाओं के अनुपार को किसी संपोड त्रिभुच की किनी दो भुजाओं के अनुपार कहते हैं तो देखें यही संपोड त्रिभुच अगर है तो संपोड त्रिभुच में तीन चीज़े होती है कॉर्ञ होता है अगर इसको इंग्लिश में लिखे तो यह बेस होता है यह Häोटनिस होता है है इन्हीं पांपस जो बटा-बटा करक के जो संबंध होता है वही होता है त्रिकोड मीति अनुपाद अगर बात करें इसकी इतिहास की कि इसका क्या इतिहास है इसकी खोज किस ने किया तो देखें इतिहास में इसका खोज में इसकी खोज में जो है भारत का बहुत महतुकुन योगदान रहा है जी हाँ आज ये भट आर्य भट चोकी 476 इस्वी से 550 इस्वी तक थे उन्होंने एक ग्रंथ दिया था उस ग्रंथ का क्या नाम था आर्य सिध्धान्त ग्रंथ आर्य सिध्धान्त ग्रंथ उन्होंने लिखा था और इसमें ही सबसे पहले आर्य सिध्धान्त नाम ग्रंथ उन्होंने लिखा था इसमें ही सबसे पहले ज्या कोज्या तथा इनके प्रतिलोव यानिके इनका व्यूत्रम की सबसे पहले इन्होंने जो है उसमें जिक्र किया थ तो आरे except कोहीं … खोज्छ कर्ता ऌन यहींसे exclus कि शुरुवाथ हुई अब अब औब सूच रहे हैं कि यह तो खोज करता है और अरे बट्ट क्या है और तो खोज करता है लेकिन अगर हम इसके जनत की बात करें अगर हम इसके जनक ही बात करें कि त्रिकोड मिती का जनक कौन है देखिए यहां पर यह चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूं आप खोश्ते-खोश्ते ठक जाएंगे बहुत मुश्किल से ही आपको हो सकता है कि कहीं मिल जाए देखिए जो इस किया है कि इसने आरे भटने लेकिन हमने त्रिकोड मिती में पताया कि त्रिभूज उसकी भेजाओं का अध्यान तो त्रिभूज और उसकी भुजाओं का जो अध्यान का जो शुरुवात को जनक है इसके जनक हिपार्कस को माना जाता है कि इसको माना जाता है इसको इंग् और इनका जो टाइम था जो समय इनका था वो था 180 इसा पूर्व से 125 इसा पूर्व के समय में इन्हों ने जो है त्रिकोड मीती में त्रिकोड मीती के शुरुवार के त्रिकोड मीती के जनक के रूप में हिपारकस को माना जाता है त्रिकोड मीती का जनक जिनका समय क्या है ये 476 से 550 इस्वी के बहुत समय पहले 180 से 125 इशा पूर्व तो अब यहां पर आप सोच रहे होंगे कि ये लंब कन आधार तो मुझे बता दिया गया लेकिन क्या रिपूर्ड मिती अनुपात क्या होते हैं ये भी हम लोग उने उसकी परिभासा भी जा लिया लेकिन ये वास्त पढ़ते आये हैं जैसे देखिए अगर हम बात करें देखिए लाल बटे कका आप सभी ने पढ़ा हुआ है लाल बटे कका तो यहां पर लाल बटे कका क्या चाहता है एल से होता है क्या लंब के से होता है कर्ण और ए से होता है आधार होता है तो यहां पर देखिए यहां प तीन मुराबर क्या होता है लंप कर चंट कि कि यल से लंप हो गया ग्याँ से कड़ मुत लंब अर् muse क्रण पराबर होता है up नंquito वेराबर होता है लंब बटे अद्वर में ऐसे ही ही तीन होते हैं जो तीन और जो होते हैं वो इसके अपोजिट होते हैं चलिए यहां पे हम दिग्दे रहें हैं काट थीटा बराबर तो देखें इसी का ज़स्ट अपोजिट कर दीजिए तो यहां हो जाएगा क्या आधार बटे अधार बटे लंग अगर इसका उल्टा करेंगे साइक थीता बराबर तो यह हो जाएगा क्या बटे अधार और अगर आप कन चर्थ कारेंगे कर देखें यह इसी से बना हुआ है अगर अगर आप उपर से आएंगे अगर वबर स्या हैंगे छे यह दिखें मिलेगा साइन थीटा बराबर यल वाई के है तो लंग बटा करण अगर कॉस थीटा की बात की जाए तो आधार बटे करण अगर टैन थीटा की बात की जाए तो लंग बटे आधार अब जिब यह इसका उल्टा हो रहा है तो रिखे इसका उल्टा कॉट थीटा टैन का उल्टा कॉट ह होता है तो इस तरह से यह तीन चीजें हम लोगों ने जाना अब देखे यहां पर इस पर आधारिक एक सवाल है जो कि कि हमें सवाल करके पूछा कवें तो आई यह देखते हैं कि यह कि क्या क्या कर यहां पर D yeahimisी बराबर चार बटा 5 पांक की यहां पर है लम्ब हमारा父 है आरक्र क्यां है 5 क्यों कि हमारा होता है तो यहां पर देखें है लबर के कि यहां पर हम लिख नोखी साइंसी बराबर किया होता है सुत्र लंब बटा करंड बराबर 3anden 4 बराबर 4 पांच यह होता है अब सांसी बाबर लंब बटा गणड बराबर 4 बराबद 1 rejection थो यहां पर देखें यह चार यह क्या है पांच है हमें तीसरा वाला नहीं पता है और जब तीसरा वाला हमें पता होगा तभी यह सारे त्रिकोड मिति अनुपात कितने होते छैए होते हैं हिसको हिंदी में कहें तो हिसको ज्या कहते हैं ज्या कहते हैं और इस पर उच्या अगर इंग्लीज की बात की जाए तो दिखिए इसको है साइन इसको बोते हैं को साइन और आव इसको बोलते हैं गें थे okay यह वोते हैं इसी का प्रकिलर यानि इसी का उर्ल्टा है थी कहения है तो यह चीज हो गया अच्छा अब यहां पर भी के साइम थी ता प्रप्रम पांट जिया है तो यहां हम फीगर में कि दिखे हम ने बना लिया है तो आप हम यहां लिखेंगे पाइथा गुरस प्रमे से यह प्रमे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है अक्सर हर जगा यूज होता है पाइथा गुरस प्रमे का स्टेट्मेंट क्या है कि किसी भी संपुर्टिबुष की सबसे बड़ी भुजा का वर्ग यानि कि कर्ण का वर्ग दो छोटी भुजाओं के यानि कि लंब छोटा होता है कंड से आधार भी कंड से चोटा होता है दो छोटी भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है पाइथा गुरस पर में क्या है किसी भी संपुर्टिबुष में सबसे बड़ी भुजा का वर्ग दो छोटी भ आधहार जो मैं नहीं पता है हम उसको निकाले में गीं यहां पर क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा शोलं और यहां आधहार हमें चाहिए तो अब आधार चालिए अधा यहां इस्कॉयर है यहां इस्कॉयर भी लगेगा आप यहां देखेए पचीस में से जब सोल्ह जायेगा तो यहां आधार का इस्कॉयर बचेगा यहां जब हम घटा जेंगे तो यह हो चायगा इतना 9 परावर आधार का इस्वायर और अब देखुए यहां इस्वायर लगा है तो जब यहां दोनों पच्छों के करणी दगा देंगे यहां पर इस्वायर से करणी बट जाये गा और इस तरह से जो हमादार आएगा वो कितना आ जैगा 3 तिन आजाएगा क्यों क्यों कि नो का वर्व मूल होता है अब यहां पर यही अब जब तीनों मिल गए लम्भी मिल गए कण बिन गया अधार जो की त्रिकॉड मित्य अनुपात का मूल जो होता है वो हमें मिल चुका है, अब हम यहां पे सारे वैरूज को यानि सारे अन्य त्रिकुड मित्य वक्साइन सी हमें पता है, अन्य पुछरा यानि 6 होता है, तो 6 में से 1 हमें दे दिया है, 5 हमें पता लगाना है, तो चलिए यहां पे जो ठीटा दिया है, अगर यहां प कट कर्या नहीं होता तो चलिए हम इसको C ही मादने रहे हैं सब को सी दिया है और यहां पे लुद्व है रहा है कि यहां पर शुरूब् हमारा अजरूव मैं धी या ढ़े ऊद्न लुगा है चार वट च्बोर से यहां से आ आ रहा है यह भी एन्सर होगा हमारा और यह भी ही क्षोड़ा to dairy है आध्हार बल्टा कर्ण आपर है को चाएर कि टिन है और बाकितना मांट रहा है इस तरह से को सी निकल यह दो fence की बात कि मैंतना है सब्सक्राइब इस हमारा यह देंगे प्रणाभ से दो पर देंगे तू चार हो जाएगा चाहार पांच है तो पांच इस तरह से हमारा एंसर हो जाएगा कर दो कर दो